हाय, गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्कार, वणकम, जय हिंद दोस्तों, कैसे आप लोग? मैं हूं आपका अपना डॉक्टर DR NAVNEET KALRA। एक टॉपिक जो बहुत ही चर्चा में है क्योंकि केसेस मिलने शुरू हो चुके हैं मंकीपॉक्स के भारत में। आ, सच बोलूं तो टैगलाइन इस टॉपिक की यही है कि भले ही कोविड हो जाए, भले ही फ्लू हो जाए, लेकिन दुश्मन को भी मंकीपॉक्स ना हो। क्यों और क्यों ये एक बहुत बड़ी सोशल प्रॉब्लम बनने जा रहा है? सोशल स्टिग्मा तो पहले से ही था, एक बहुत बड़ी सोशल प्रॉब्लम बनने जा रहा है। कहाँ कहाँ पे इसका असर होगा, कुछ लोग इस वीडियो को एक कॉमेडी के हिसाब से भी देख सकते हैं, लेकिन ये सच्चाई है। थोड़ा मैं हल्के फुल्के अंदाज में बोलूँगा, लेकिन ये कड़वी सच्चाई है और जो मैं बोल रहा हूँ आप सच मानिए। आप कुछ दिनों के बाद ये बोलोगे हाँ डॉक्टर कालरा ने ये बात जो बोली थी बिल्कुल फैक्ट बोली थी। री-, रीज़न, मंकीपॉक्स भारत में, अ, तीन चार केसेस मिल चुके हैं और मुझे लगता है हर रोज़ के दो तीन दिन दो तीन केसेस मिलने शुरू हो जाएंगे और इस महीने के अंत तक या एक महीने के अंदर आपको सौ दो सौ पेशेंट मिल चुके होंगे आराम से। रीज़न क्या है सोशल प्रॉब्लम होने का कि मंकीपॉक्स 95% सेक्स रूट से फैलता है, यानी होमोसेक्सुअल में, गे में, बाइसेक्सुअल में ज़्यादा हो रहा है। सिर्फ 5% पेशेंट में देखा गया है जहाँ पे कि बिना इसके भी फैल सकता है, यानी कि आप किसी को टच कर लें, अ, ऐसी वस्तु को जिसने उस मंकीपॉक्स के पेशेंट ने टच किया हो तो वो आपको भी हो सकता है, तो यानी कि कांटेक्ट में आने से भी हो सकता है। लेकिन 95% पेशेंट होमोसेक्सुअल हैं या गे हैं। अब प्रॉब्लम क्या होगी? प्रॉब्लम यही होगी कि मूवमेंट किसी को अगर ये होता है तो उसके ऊपर एक लेबल लग जाएगा कि ये होमोसेक्सुअल है, ये गे है, और उसी निगाह से उसको देखा जाएगा, भले ही उस बेचारे को डायरेक्ट कांटेक्ट से हुआ हो। इसके बहुत दूरगामी परिणाम हो सकते हैं, मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि देखो गे कल्चर इंडिया से बाहर तो कॉमन है और वहाँ इसको लोग एक्सेप्ट भी करते हैं, पर हमारे इंडिया में अभी ये कल्चर को अभी लोग एक्सेप्ट नहीं कर पाते हैं। ऐसा नहीं है कि नहीं है, गे कल्चर बहुत पहले से चला आ रहा है, हजारों सालों से, नवाब हो आप, लखनऊ के नवाब और पता नहीं क्या क्या आप सुनते आ रहे थे। लेकिन अब क्या होगा, जिस भी पेशेंट को ये होगा लोग उसको उसी दृष्टि से देखेंगे, भले ही उसको वो सेक्सुअल रूट से हुआ या ना हुआ। दिक्कत सारी है ये। इसीलिए सरकार ने बोला है फेसलेस, इसका इन्वेस्टिगेशन फेसलेस होना चाहिए, मतलब कि इस बात को ध्यान में मत रखो ये गे है या नहीं है, या इन बातों को ज़्यादा इंपॉर्टेंस ना दो। लेकिन ये समाज, ये समाज प्रॉब्लम खड़ी करेगा। रीज़न यही है कि जिस रूट से होता है, अब कल एक लड़के की शादी होने जा रही है और उसको अचानक मंकीपॉक्स हो जाता है, आपको मालूम है उसकी शादी टूट भी सकती है, या अगर उसकी शादी नहीं होने जा रही तो आने वाले समय में उसको प्रॉब्लम आ सकती है सोशली।
जी हाँ, आप सोचिए, और वो पे वो अगर इंसान होमोसेक्सुअल नहीं है तो आप सोचिए उसके साथ कितना बड़ा प्रॉब्लम आ सकती है। तो ये प्रॉब्लम मैं इसीलिए डिस्कस कर रहा हूँ कि पहली चीज़, चलो मंकी पॉक्स एक सीरियस प्रॉब्लम नहीं है, कोई जान जाने का खतरा नहीं होता, लेकिन जान से ज़्यादा आपकी इज्जत जाने का खतरा ज़्यादा है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि गे की कोई इज्जत नहीं होती या मैं उस चीज़ में तो पढ़ ही नहीं रहा हूँ, लेकिन जिन जो लोग गे अपने आप को घोषित कर चुके हैं, जो समाज में बड़े खुलेपन से रह रहे हैं, उनको तो प्रॉब्लम नहीं होगी, लेकिन वो गे या वो होमोसेक्सुअल जो छुप छुप के होमोसेक्सुअल बने हुए हैं उनको प्रॉब्लम होगी। लेकिन सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम उनको होगी जो होमोसेक्सुअल नहीं है, जो गे नहीं है, जो बहुत <clears throat> जो स्ट्रेट है, उनको सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होने वाली है। कईयों की गर्लफ्रेंड टूट जाएंगी, भाग जाएंगी, कईयों के माँ बाप शक की निगाह से देखेंगे, हाँ बेटा ये सब क्या, और बेटा कहेगा पापा मैंने तो कुछ करा ही नहीं। बीबी आपको शक की निगाह से देख सकती है, आपको मेरे पे, तभी मैं बोलूँ आप मेरे से इतना दूर दूर क्यों रहते हो। तो मतलब बहुत सारी इस तरह की प्रॉब्लम आएंगी। मैं भले ही आपको बहुत लाइटर मोड में बता रहा हूँ, तो इसीलिए बोलता हूँ कि भाई एक बार को कोविड हो जाए, मंकी पॉक्स ना हो, क्योंकि ये प्रॉब्लम झेल पाना आसान नहीं होगा। ये प्रॉब्लम अभी आपको लग रही है बट छोटी, ये प्रॉब्लम बहुत बड़ी बनने वाली है आने वाले समय में समाज में, क्योंकि एक तबका बिल्कुल अलग कर दिया जाएगा, मंकी पॉक्स का तबका। इसको मंकी पॉक्स हुआ था, इसमें शायद कोई लोचा है, इसकी पर्सनैलिटी में कोई लोचा है, और ये होने वा-, होने जा रहा है बहुत जल्दी। आ, क्या करें इसके लिए? मैं सिर्फ यही बोलूँगा कि देखो, हर किसी को ये लेबल कर देना कि ये गे है, ये होमोसेक्सुअल है, इस, इस बेस पे कि होमोसेक् इसको मंकी पॉक्स हो गया, ये अच्छी बात नहीं है। आप किसी को सर्टिफिकेट मत दीजिएगा। और ऐसे बहुत सारे लोग भी होंगे जो गे होंगे लेकिन मंकी पॉक्स नहीं होगा। तो, अ, थोड़ा ट्रिकी, अ, कंडीशन है, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है। तो ये समाज में आने वाले समय में यही टॉपिक सबसे ज़्यादा बनने जाएगा। बीमारी तो एक साइड में रह जाएगी, लेकिन ये इसके ऊपर बहुत बड़ी बड़ी प्रॉब्लम आने वाली है इस टॉपिक के ऊपर। आप समझ लीजिएगा, जिसको होगा उसके लिए, अ, कितना मुश्किल होगा अपने आप को सोशल, अ, उस समाज में। अगर वो सच में गे है तो शायद उसको इतनी प्रॉब्लम नहीं आएगी, लेकिन जिन लोगों ने अपने आप को नहीं बताया या जो गे नहीं है उनको सबसे बड़ी प्रॉब्लम आने वाली है। Thank you very much. और मैं यही बोलूँगा कि देखो, गे होना ना होना एक पर्सनल डिसीजन है, हम इसके ऊपर कुछ ना ही कहें। हालांकि, अ, कोई भी नहीं चाहता उसकी फैमिली में कोई गे निकले, सच बात ये भी है, फैक्ट ये भी है, कोई नहीं चाहता।
लेकिन आ, किसी की ओरिएंटेशन कैसी है कैसी है तो पर्सनैलिटी तो हम उस पर कुछ ज़्यादा कुछ कर भी नहीं सकते। हर एक को अपना जीना जी, ज़िंदगी जीने का अधिकार है और सर कोर्ट ने भी इसको मान्यता दी हुई है। तो चलो अब जैसा भी समाज है तो अब समाज में तो हर तरह के लोग हैं और अच्छे बुरे और हर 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 पर्सनैलिटी के लोग हैं। तो सिर्फ इतना ही कहूँगा कि भाई इस छोटी सी प्रॉब्लम से आप किसी को जज मत करिएगा। और वैसे भी हमारे यहाँ जज तो बहुत जल्दी कर लेते हैं, है ना, बहुत जल्दी जज कर लेते हैं यहाँ पे। हमारे यहाँ काम ही यही है कि जज करना है किसी को, खुद भले ही कुछ ना कराओ लाइफ में, लेकिन दूसरे इंसान को जज करना ये हमारे यहाँ बहुत कॉमन है। मत करो जज भाई, अपना काम ठीक से कर लो, वो भी बहुत बड़ी बात है। Thank you very much. आपका अपना डॉक्टर NAVNEET KALRA। बाय।